Hello and नमस्कार my dear young friends of class 12। सभी क्लास 11th के जो भी स्टूडेंट्स class 12 में आए हैं उन सभी को हमारी ओर से बहुत सारी शुभकामनाएं। चलिए आज से शुरू करते हैं सीरीज वाला टॉपिक। तो सीरीज वाले टॉपिक मैंने थियरी में ऑलरेडी एक्सप्लेन किए हैं, आपको वीडियोज मिल जाएंगे। तो हम सीधा बात करते हैं प्रैक्टिकल की, और प्रैक्टिकल में ही बहुत सारे थियरी क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहला मेथड है आप सीरीज कैसे क्रिएट करेंगे। तो सीरीज क्रिएट करने के लिए हमारे पास 6 मेथड है। वो 6 मेथड आपको यहाँ पे एक इमेज पे दिख रही होगी। पांडा सीरीज सबसे पहला ऑप्शन है आप पाइथन सीक्वेंस, तो पाइथन सीक्वेंस से बना सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है ND array, ND array से बना सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है यूजिंग डिक्शनरी, आप डिक्शनरी यूज करके कर सकते हैं। फोर्थ ऑप्शन है स्केलर वैल्यू, तो कोई भी स्केलर वैल्यू यूज करके कर सकते हैं। इक्वी स्पेस्ड एलिमेंट्स, तो इक्वल स्पेस वाले एलिमेंट से कर सकते हैं। एंड रिपीटेड लिस्ट, और रिपीटेड लिस्ट से कर सकते हैं। तो ये 6 के 6 तरीके मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं अब पाइथन सीक्वेंस। तो पाइथन सीक्वेंस क्या है? तो पाइथन सीक्वेंस मान लीजिए कि एक लिस्ट है, टपल है या तो स्ट्रिंग है। तो लिस्ट, टपल, स्ट्रिंग, इन तीनों का इस्तेमाल करके हम पहले सीरीज क्रिएट कर सकते हैं। तो ये तरीका सबसे पहले देखेंगे हम। तो यहाँ पे प्रोग्राम मैं ओपन कर लेता हूं और आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। तो सीरीज क्रिएट करने का बहुत ही सिंपल तरीका है ये। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पांडास इंपोर्ट करेंगे और ये काफी जरूरी है। पांडास इंपोर्ट करने के 3 तरीके भी आपको पता होने चाहिए। सबसे पहला तरीका तो ये है इंपोर्ट पांडास एज पीडी, जो कॉमन सभी बुक्स में सभी जगह पे आपको देखने को मिलेगा। सेकंड है आप डायरेक्ट इंपोर्ट पांडास लिख सकते हैं। इंपोर्ट पांडास लिखने के बाद हर जगह पे आपको पांडास डॉट पांडास डॉट करना पड़ेगा, इसीलिए हम एलियास नेम यूज करते हैं। पीडी आपका एलियास नेम है, तो import pandas as PD, PD alias name हो गया और उसको शॉर्ट में हम एक्सेस कर पाएंगे, तो इसीलिए एज पीडी लिखते हैं। तीसरा तरीका जो है वो है आपका कि अभी मान लीजिए कि हम सिर्फ सीरीज के ऊपर काम कर रहे हैं, डेटा फ्रेम के ऊपर काम नहीं कर रहे या कोई और पर्टिकुलर चीज हमें यूज नहीं करनी है, तो पांडास में से हमें सिर्फ करना है सीरीज। तो यहाँ पे आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रॉम पांडास इंपोर्ट सीरीज। तो ये अलग अलग तरीके हैं, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इससे हम प्रोग्राम करके देखेंगे। तो सबसे पहले बेसिक तरीका जो है हम यही यूज करते हैं सभी में। आप तीन में से कोई भी एक तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। इंपोर्ट पांडास एज पीडी। अब सबसे पहले हम देखेंगे सीक्वेंस। तो सीक्वेंस में सबसे पहले एक लिस्ट क्रिएट करेंगे, L equal to list create अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। मान लीजिए कोई पर्टिकुलर नंबर्स के करने हैं तो रेंज फंक्शन यूज करेंगे। तो लिस्ट क्रिएट करने के लिए L और रेंज, रेंज में हम स्टार्ट कर रहे हैं 1 से जाएगा 11 तक और 3 का मैंने इंटरवल दे दिया, स्टेप दे दिया। तो 11 1 11 3 क्या क्या होगा, 1 के बाद 4 आएगा, 4 के बाद 7 आएगा, 7 के बाद 10 आएगा। इस तरीके से लिस्ट जनरेट होगा। तो पहले लिस्ट देख लेते हैं कि जनरेट हुआ कि नहीं।
इसके बाद हम आगे देखेंगे। अब ये जो लिस्ट हमने जनरेट की है उसके ऊपर से सीरीज जनरेट होगा। तो ये रेंज 1 11 3 ऐसे आ चुका है। तो L में हमारे पास ये अभी वेरिएबल्स है, तो 1 11 3 बन चुका है। अब ये जो रेंज जनरेट किया है उसके ऊपर से हमें जनरेट करना है सीरीज। तो सीरीज जनरेट करने के लिए हमारे पास मेथड है, एक सीरीज ऑब्जेक्ट ले लीजिए s equal to pd dot series और pd dot series में करेंगे L। Series create करने के बाद उसे प्रिंट करेंगे डायरेक्टली प्रिंट S। तो ये सीरीज यहाँ पे आ चुका है, जैसे मैंने बताया था 1 4 7 10। तो ये सबसे पहला मेथड है सीक्वेंस, रेंज फंक्शन यूज करके कर सकते हैं। दूसरा है लिस्ट में कुछ वैल्यूज प्रोवाइड की है हमने, तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिस्ट में वैल्यूज दे देते हैं हम। चलिए इसको वैसा का वैसा रखेंगे ताकि प्रोग्राम में बना रहे। कमेंट यूज करेंगे। L equal to, जैसे 5 स्टूडेंट्स के मार्क्स हमें जैसे डालने हैं तो यहाँ पे मार्क्स डाल देते हैं। ये आ गए कुछ स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं, उसके ऊपर से हमने ये सीरीज क्रिएट किया। तो सीरीज में लेफ्ट साइड में जो है वो इंडेक्स है, वो पोजिशनल इंडेक्स है, और राइट साइड में है वैल्यू है। तो इस इंडेक्स और वैल्यूज को हम इस तरीके से यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं सीरीज में। सेकंड है टपल। तो टपल भी काफी सिंपल हो जाएगा, ये सिर्फ ब्रैकेट चेंज करेंगे और ये कन्वर्ट हो जाएगा टपल में। तो ये एक और सीक्वेंस है टपल, तो इस तरीके से कर सकते हैं। टपल और लिस्ट से क्रिएट करेंगे सीरीज, उतना ज्यादा फर्क हमें सीरीज में नहीं पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट है हमारा कैरेक्टर्स। तो कैरेक्टर्स का अगर जैसे करना है कि 5 वोवेल का करना है, तो इसलिए हम करेंगे L equal to vowels A E I A E I O O और U, ये 5 हमने यहां पे कर लिए, तो इसका भी सीरीज बन जाएगा। तो इस तरीके से आएगा। अब अगर नेम का करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप नेम लिख दीजिए, हर जगह नेम का हो जाएगा। तो ये है फर्स्ट मेथड यूजिंग सीरीज। तो सीरीज में इस तरीके से करेंगे। अब दूसरा है हमारा एनडी एरे। एनडी एरे पे अगर आपको क्रिएट करना है तो किस तरीके से करेंगे, तो एनडी एरे के लिए सिंपल आपको सबसे पहले एरे क्रिएट करना होगा। एरे क्रिएट करने का एक ही तरीका है और वो है नमपाई। नमपाई मॉड्यूल यूज करेंगे। नमपाई का फुल फॉर्म होता है न्यूमेरिक पाइथन। उसमें कुछ ऐसे फंक्शन है जिसके जरिए हम एनडी एरे क्रिएट कर सकते हैं। तो दो मेथड जनरली यूज की जाएगी, वन है अरेंज और दूसरा है आपका एरे। तो ये दो मेथड से हम एनडी एरे क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले एनडी एरे क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम सीरीज क्रिएट करेंगे। तो इंपोर्ट नमपाई, अब ये होना जरूरी है, एनपी। अब यहां पे हम नमपाई ऐड करने के बाद लिस्ट ले लेते हैं और लिस्ट में हमारे पास होना चाहिए नमपाई का एरे। तो सबसे पहले np array तो बहुत सिंपल हो जाएगा, np dot array, सिर्फ एरे लिख करके ब्रैकेट में आपको जो वैल्यू एरे में ऐड करनी है वो कर देनी है। जैसे 11, 22, 22, 33, 44 इस तरीके से चाहिए। तो मैंने L ये एरे क्रिएट किया है और उसके ऊपर से सीरीज जनरेट हो गया। ये काफी सिंपल तरीका है इसका। अब इससे आगे हम देखेंगे दूसरा जो है अरेंज। अरेंज फंक्शन जिस तरीके से आप यहाँ पे रेंज यूज करते हैं उसी तरीके का कुछ मिलता जुलता है, लेकिन एक डिफरेंस है बहुत बड़ा। मैं आपको दिखाता हूं प्रैक्टिकली क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले आप जब ये चीज करते हैं कि रेंज, तो रेंज में अगर आप ये चाहे कि मैं 1.5 का गैप देना चाहता हूं स्टेप वैल्यू, तो रेंज में ये चीज पॉसिबल नहीं है। देखिए प्रैक्टिकली हम आपको बता देते हैं, ये एरर दे देगा क्योंकि ये जो मॉड्यूल है रेंज, np dot range नहीं आएगा, sorry only range. Range function जो है वो रेंज फंक्शन इंटीजर ही सपोर्ट करता है, फ्लोट सपोर्ट नहीं करेगा। बट अगर हमें ऐसे स्टेप वैल्यू चाहिए जो 5 5 के अंतराल पे हो, 0.5 के अंतराल पे हो, तो किस तरीके से किया जा सकता है, तो उसी के लिए हम यूज करेंगे अरेंज फंक्शन। तो अरेंज फंक्शन इंटीजर भी लेगा और फ्लोट भी लेगा। बस इतना आपको याद रखना है कि आगे ये चीज डालनी है। तो देखिए 1 11 1.5, तो अभी इस तरीके का सीरीज जनरेट हो जाएगा। ये देखिए 1.0, 2.5, 4.0, 5.5, 1.5 का डिफरेंस हर वैल्यू में आ जाएगा। तो ये एक फंक्शन आपको यूज करना है। पहला एरे, एरे में सीधी वैल्यू डाल दीजिए, वो एनडी एरे हो जाएगा। दूसरा एनडी एरे, हम एनडी एरे बनाएंगे हम अरेंज फंक्शन से। तो ये दो तरीके हो गए। तीसरे तरीके ऊपर जाते हैं यूजिंग डिक्शनरी। तो डिक्शनरी के साथ काफी सिंपल रहेगा, किस तरीके से करेंगे। तो डिक्शनरी जो क्रिएट होती है वो डिक्शनरी हम जनरली इस तरीके से क्रिएट करते हैं। आप क्लास 11th में इसको यूज करके आए हैं, तो अभी इसको थोड़ा कमेंट कर देता हूं मैं नमपाई को। डिक्शनरी ने क्या किया होगा, तो डिक्शनरी में आपने डिक्शनरी क्रिएट किए होंगे क्लास 11 में, वही कंसेप्ट यहाँ पे रहेगा। D equal to, पहले हम दे देते हैं की, मान लो कि की हमने लिया है दिल्ली, और दिल्ली का कुछ डेटा है हमारे पास ये। उसके बाद है कोलकाता, उसका हमारे पास है ये। उसके बाद है चेन्नई, चेन्नई, इसका हमारे पास डेटा है ये। तो तीन सिटी का डेटा हमने ले लिया और यहां पे कर दिया। तो देखिए अब तक हमने जो देखा उसमें हमारे पास जो भी इंडेक्स आती थी वो जीरो से आती थी, लेकिन जब डिक्शनरी से आप करेंगे तो डिक्शनरी का जो की है, जो कॉलम से लेफ्ट साइड में है, ग्रीन कलर में यहां पे मैंने टेक्स्ट दिया है, वो आएगा इंडेक्स, वो बन जाएगा इंडेक्स। और जो कॉलम के बाद वैल्यू है की वैल्यू पेयर में से, वो बन जाएगी आपकी वैल्यू सीरीज में भी। तो ये चीज यहाँ पे ध्यान में रखने वाली है।
ये देखिए दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई तीनों सिटी के नाम है, इंडेक्स बन गए, बाकी वो वैल्यू ले लिया। तो इस तरीके से होगा। और अगर इंडेक्स स्पेसिफाई करना चाहे आप तो इंडेक्स यहाँ पे डायरेक्ट दे सकते हैं किसी भी प्रोग्राम में। इंडेक्स मुझे वो ना करके ये लेना है 1 2 3, तो इंडेक्स असाइन करेंगे तो 1 2 3 इस तरीके से आ जाएगा। लेकिन देखिए यहाँ पे NaN हो गया। NaN का फुल फॉर्म होता है not a number. तो यहाँ पे क्या किया, इंडेक्स असाइन किया, लेकिन जब आपने की दिया 1 2 3 तो ऐसा कोई वैल्यू उसको मिला नहीं। इसीलिए डिक्शनरी में तो हमने जो यूज किया वो डेटा ले लिया, लेकिन इंडेक्स ऐसा नहीं है इसके पास फिलहाल, इसलिए तो ये ध्यान में रखने वाली बात है, आप जरूर इसको ध्यान में रखिए। और कोई फंक्शन के साथ या किसी भी पर्टिकुलर चीज के साथ आप इंडेक्स असाइन करना चाहते हैं तो आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट आगे चलेंगे। नेक्स्ट मेथड जो है स्केलर वैल्यू। स्केलर वैल्यू में इंडेक्स कंपलसरी आएगा। स्केलर वैल्यू का मतलब होता है कोई फिक्स वैल्यू के साथ काम करना, एक ही वैल्यू उसके अलग अलग तरीके के इंडेक्सेस क्रिएट करना। जैसे मान लीजिए कि अभी हमारे पास ये दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई ये तीन सिटी है, पर तीन सिटी में अभी हम ये मेंशन करना चाहते हैं कि तीनों सिटी से फ्लाइट अभी टेक ऑफ नहीं हुई है, तो not yet start ऐसा आना चाहिए। तो ये लिख दिया not yet start और इंडेक्स इक्वल टू तीनों के नाम आ जाएंगे इंडेक्स में। तो जो भी इंडेक्स डिफाइन करना चाहते हैं यहां पे आ जाएगा, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई। तो ये हो गया आपका scalar value, not yet start, तो वो स्केलर वैल्यू है। तो इस तरीके से आप डायरेक्ट स्केलर वैल्यू में भी कर सकते हैं। स्केलर वैल्यू इंटीजर भी हो सकता है, ये हमने not yet start दे दिया, लेकिन हमें चाहिए कि भाई दिल्ली, कोलकाता सभी जगह पे कुछ हुआ नहीं तो जीरो होना चाहिए। तो इनिशियली जीरो वैल्यू आ जाएगी सबकी, और की में वो वैल्यू, इंडेक्स में वो वैल्यू आ जाएगा दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई। तो इस तरीके से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट है इक्विस्पेस एलिमेंट। इक्विस्पेस एलिमेंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा ध्यान में रखना होगा। इक्विस्पेस का मतलब क्या होता है, दो नंबर हम जो देंगे उसके बाद तीसरा नंबर जो प्रोवाइड करेंगे उसके साथ काम करना है। तो ये फंक्शन हमारे पास एनपी में है, नमपाई मॉड्यूल में, तो नमपाई मॉड्यूल से लाएंगे इसको। तो इसके लिए हम इस फंक्शन का यूज करने वाले हैं। एक लिस्ट बना लेते हैं जो भी आएगा उसकी। तो np.linspace ये एक फंक्शन होता है, ये फंक्शन करेगा इक्विस्पेस नंबर को जनरेट। अभी जैसे मान लीजिए कि मैंने नंबर ले लिया 51 to 91, इसके बीच वाले मुझे चाहिए, लेकिन इक्विस्पेस कितने एलिमेंट चाहिए, तो यहाँ पे ये स्पेसिफाई करना है, स्टार्ट, स्टॉप एंड इक्विस्पेस 5, तो 5 5 के अंतराल में होने चाहिए। तो ये मैंने कर दिया। अभी इंडेक्स वगैरह हम अभी नहीं देते हैं, अभी इंडेक्स वगैरह छोड़ देते हैं, एल कर देंगे।
तो इसमें आप देखिए एक इक्वी स्पेस बनेगा 51, 61, 71, 81, 91, तो सभी में 10-10 का गैप है। ये हो गया इक्वी स्पेस। किस तरीके से कैलकुलेट करता है ये, तो ये देखिए यहाँ पे हम आपको बता रहे किस तरीके से होगा। तो सबसे पहले देखिए इसमें हमने जो वैल्यूज दी है वो वैल्यूज कुछ इस प्रकार से कैलकुलेट होगी। तो सबसे पहले हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है 51 और एंडिंग पॉइंट है 91, तो 91 माइनस 51 ये हो गया आपका 40। तो ये 40 है और हमारे पास 1 2 3 4 5 टोटल 5 है। तो 5 में से पहला छोड़ दीजिए, n minus 1 कर दीजिए, तो 40 डिवाइड बाय 10, तो उतना इक्वल स्पेस रहेगा। n minus 1 total 51 से 91 में हमने कितने लिए, तो मुझे चाहिए तो 5 एलिमेंट, लेकिन हमें अब जब कैलकुलेशन करेंगे तो n minus 1 करना है, तो उतने को डिवाइड करना है। अब जैसे देखिए हम 8 कर देते हैं, तो 8 के लिए क्या आना चाहिए वो देखिए, तो कैलकुलेटर में फिर से जाएंगे और वही तो आंसर तो वही मिलने वाला है, 40 ही 40 है। लेकिन अभी हमारे पास क्या है, 8 एलिमेंट है। चलिए 8 का 9 करते हैं, 9 एलिमेंट है सपोज, तो 9 के लिए क्या आना चाहिए, तो कुछ इस प्रकार का रहेगा इक्वी स्पेस में। देखिए 5 5 का गैप आ गया है। किस तरीके से आया, तो 9 दिया है, तो 9 को 40 को डिवाइड कीजिए, 40 9 माइनस 1 8, 40 डिवाइड बाई 8, तो 5 5 5 5 का गैप आएगा। तो इस तरीके से ये कैलकुलेट करता है हर किसी में। अब देखिए आपने इसके जगह पे 8 के 9 के जगह पे यहाँ पे दे दिया जैसे कि 11, तो 11 मतलब 10, तो 10 4, तो 4 4 के गैप में यहाँ पे डेटा जनरेट होगा। ये 51 प्लस 4 55 प्लस 4 59, तो इस तरीके से इक्वल स्पेस रहेगा हर वैल्यू के बाद में। तो ये इस तरीके से वर्क करता है, तो इसको ध्यान में रखिए। और ऐसा अगर सीरीज क्रिएट करना चाहे तो इस तरीके से कर सकते हैं। अब लास्ट ऑप्शन जो है वो है रिपीटेड लिस्ट। रिपीटेड लिस्ट भी हम एनपी से लाएंगे, नमपाई से लाएंगे। तो नमपाई से ये दो तरीके से आएगा, एक तो ये है और दूसरा रेप्लिकेशन ऑपरेटर, दोनों यूज करके मैं दिखाता हूं। तो एनपी में एक फंक्शन है हमारे पास नमपाई में, वो है टाइल। टाइल से क्या होगा कि जो चीज आप यहाँ पे डालेंगे उसको जितनी बार रिपीट करना है उतनी बार आपको यहाँ पे लिखना है कि जैसे ये सीरीज में 3 बार चाहिए, तो आप यहाँ पे डालेंगे तो देखिए 3 बार रिपीट हो चुका है, 5 1 9 1 1 1 5 1 9 1 1 1 5 1 9 1 1 1, तो इस तरीके से आएगा। तो टाइल फंक्शन ये काम करता है रिपीट करने का। रिपीट आप जितने बार डालेंगे उतने बार रिपीट करेगा। और अगर आपको ये नहीं करना है तो डायरेक्टली आप ये भी कर सकते हैं, L equal to L में हम वही वैल्यू ले लेंगे 51 1 11 और L into 3। तो जब भी हम इंटू करते हैं तो लिस्ट में क्या होगा, रेप्लिकेट होगा, और रेप्लिकेट हो गया आपको इस तरीके से बताएगा। तो ये है। और एक चीज ध्यान में रखने वाली ये भी है कि जब आप लिस्ट के साथ काम करते हैं तो रेप्लिकेट होगा, और सीरीज के साथ अगर काम करेंगे तो मल्टीप्लाई होगा। जैसे S into 3, list और सीरीज दोनों ऑब्जेक्ट है, S into 3 कर दिया मैंने तो अभी इनका मल्टीप्लाई बाय 3 करके आंसर देगा। ये देखिए, तो इस तरीके से है। तो ये थे कुछ मेथड्स pandas series क्रिएट करने के लिए, और आप ये कह सकते हैं कि पहले चैप्टर का पहला पार्ट है ये यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। कुछ नए तरीके से सारे प्रोग्राम्स मैंने प्रैक्टिकली एक्सप्लेन करके बताए हैं, क्योंकि कुछ कमेंट्स आए थे कि सर डायरेक्ट आपने थियरी आर्टिकल लिख दिया उसके ऊपर से एक्सप्लेन करते हैं, डायरेक्ट प्रैक्टिकली प्रोग्राम्स बताइए। तो लीजिए आपके लिए प्रैक्टिकली प्रोग्राम्स भी तैयार है। और इस तरीके से अभी आने इस साल में मैं सारे वीडियोज इस तरीके से डालूंगा, सभी चीजें प्रैक्टिकली आपको एक्सप्लेन करके। बाकी थियरी के लेक्चर्स ऑलरेडी अपलोडेड है, आपको थियरी में कोई भी चीज या कंटेंट देखना है, वेबसाइट पे आर्टिकल है, यूट्यूब पे वीडियो है, आप देख सकते हैं। कमेंट जरूर कीजिए, तो कमेंट के ऊपर से मुझे भी हौसला मिलता है और कुछ चीजें इंप्रूव करने का मौका भी मिलता है। तो कमेंट जरूर कीजिए आप किस तरीके से चाहते हैं कंटेंट और क्या क्या चीज आप इसमें इंक्लूड करना चाहते हैं मेरे समझाने के ढंग। तो कहीं पर भी आपको चेंज चाहिए तो जरूर बताइए कि इस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो इसी इनिशिएटिव से मैंने ये स्टार्ट किया है। तो ये पहला टॉपिक हम यहाँ पे कंप्लीट करते हैं, क्रिएशन ऑफ सीरीज, अलग अलग ऑब्जेक्ट से हमने बनाया। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे सिलेक्टिंग, एक्सेसिंग और updating the values of series, उसको फॉर लूप से और उससे कैसे एक्सेस करेंगे। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ नए आईपी के class 12 के सभी स्टूडेंट्स को एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं class 12 में आने के लिए, और आईपी के कंटेंट के लिए हमारे चैनल पर आपको सारी चीजें मिलेगी, तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को पहुंचाइए, और डाउट्स कोई भी क्वेरी है कमेंट करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं, thank you very much for watching, tata, bye bye.